सब्सक्राइब कीजिए डॉक्टर AVINASH SHUKLA चैनल को और बेल आइकन को दबाइए हमारे लेटेस्ट वीडियो से जुड़े रहने के लिए। हाय फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर AVINASH SHUKLA अपने YouTube channel Bimal computerise homeopathic clinic new Delhi में आपका स्वागत करता हूँ। आज का जो हम टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं उसे कहते हैं Osteoarthritis, यानी घुटनों का दर्द। ये सर्दी में, विंटर सीजन में यानी सर्दियों में घुटनों का दर्द लोगों में बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो हम डिस्कस करेंगे कि ये घुटने का दर्द का कारण क्या है, क्यों ये घुटने में दर्द स्टार्ट हो जाता है और लंबे समय तक ये दर्द रहता है। दूसरा कि इसके लक्षण क्या है, कारण क्या है, लक्षण क्या है और हमें क्या होम्योपैथिक दवा मैं दूँ या कौन सी होम्योपैथिक दवा ली जाए जिससे ये पूरी तरह क्योर हो जाए, यानी पूरी तरह जड़ से ये ठीक हो जाए। तो इस वीडियो को आप लास्ट तक देखते रहिए, मैं पूरा बताऊँगा, इसके लक्षण बताऊँगा, कारण बताऊँगा और इसका निदान यानी होम्योपैथिक कुछ दवाइयां बताऊँगा जिससे ये जड़ से पूरी तरह से ठीक हो जाए। और ये पूरा जानने के लिए मेरे वीडियो पे आप बने रहिए। तो अब स्टार्ट करते हैं Osteoarthritis. स्टार्ट करते हैं Osteoarthritis. Osteoarthritis होता क्या है? मैं बहुत सिंपल लैंग्वेज में, बहुत सरल भाषा में आपको बताऊँगा कि Osteoarthritis क्या होता है। मेडिकल लैंग्वेज को बहुत सिंपल, बहुत सरल भाषा में करके आपको बताने जा रहा हूँ। Osteoarthritis यानी घुटनों का दर्द, घुटनों का दर्द भी कह सकते हो। और ये कहते हैं कि ये घुटने का दर्द पहले स्टार्ट होता है, फिर धीरे-धीरे और सभी जॉइंट्स में और सभी जोड़ में ये दर्द बढ़, दर्द फैलने लगता है। तो Osteoarthritis का मतलब यही हुआ कि जोड़ों का दर्द, सबसे बड़ा घुटना और हिप्स होता है, हिप्स मतलब कमर। तो पहले हम डिस्कस करेंगे कि घुटने में दर्द जब होता है तो किस तरह से स्टार्ट होता है। सपोज आप, सपोज करिए कि ये एक बोन है, हड्डी है और ये दूसरी हड्डी है। घुटने में जोड़ का मतलब दो हड्डियों की संधि यानी एक दूसरे को जुड़ना। तो जैसे घुटना है, घुटने में दो हड्डियाँ हमारी जुड़ती हैं, बीच में एक फ्लूइड होता है। बहुत सारे मेरे पेशेंट आते हैं, वो बोलते हैं कि सर हमारे घुटने की ग्रीस खत्म हो गई। वो ग्रीस नहीं है, उसे मेडिकल लैंग्वेज में बोलते हैं साइनोवियल फ्लूइड। सपोज दो ज्वाइंट है, दोनों ज्वाइंट के बीच में साइनोवियल फ्लूइड होता है, यानी एक तरह से आप ग्रीस समझ सकते हो उसे, एग्जैक्टली उसका जो नाम है मेडिकल लैंग्वेज में उसे बोलते हैं साइनोवियल फ्लूइड। मींस जैसे ये दो ज्वाइंट, दो, अ, हमारी हड्डियाँ हो गई, घुटने की दो हड्डियाँ हो गई, आपस में जुड़ना, अ, दोनों एक दूसरे से जुड़ी हैं, तो बीच में क्या होता है, जो हड्डी है उसके ऊपर की तरफ होता है कार्टिलेज। कार्टिलेज क्या होता है?
इस हड्डी को और इस हड्डी को यानी दोनों बोन्स को रगड़ से बचाने के लिए दोनों तरफ कार्टिलेज बना होता है, कार्टिलेज होता है। और कार्टिलेज के बीच में, बीच में जो पार्ट होता है उसमें एक फ्लूइड, एक पानी जैसा तरल पदार्थ होता है, उसे मेडिकल लैंग्वेज में साइनोवियल फ्लूइड कहते हैं। अब कार्टिलेज बोन हो गई, उसके ऊपर कार्टिलेज हो गया, इधर बोन हो गई, कार्टिलेज, बीच में साइनोवियल फ्लूइड हो गया। तो जब हम चलते हैं या हम सीढ़ी पे ऊपर चढ़ते हैं या सीढ़ी से नीचे उतरते हैं या हम प्लेन वैसे ही चलते हैं, तो ये एक दूसरे पे हड्डियां रगड़ ना करे, इसके लिए बीच में साइनोवियल फ्लूइड होता है, यानी वो तरल पदार्थ होता है जो हड्डियों को रगड़ से बचाता है। अब Osteoarthritis यानी गठिया के रोग में होता क्या है कि बीच का जो साइनोवियल फ्लूइड है वो धीरे-धीरे कम होने लगता है और जो बोन पे यानी हड्डी पे कार्टिलेज होती है वो धीरे-धीरे डीजनरेटिव चेंजेस होने लगते हैं। डीजनरेटिव चेंजेस का मतलब कि वहां पे धीरे-धीरे कार्टिलेज का क्षय होने लगता है, यानी टूटने लगती है, यानी वो कमजोर होने लगती है। तो अब क्या होता है, बीच का फ्लूइड कम हो गया, कार्टिलेज में जो है, जो कार्टिलेज है उसमें आ, वो कमजोर हो गई, तो एक दूसरे के पास वो हड्डियां आ जाती हैं और एक दूसरे पे जब हम चलते हैं तो रगड़ करती हैं। इससे ज्वाइंट में यानी घुटनों में हमें बहुत ज्यादा पेन होता है। ये बहुत सिंपल लैंग्वेज में मैंने आपको बता दिया। इस कंडीशन में इस, इस पूरे जो मैंने आपको पूरा सिस्टम बताया है, इस पूरे सिस्टम यानी या जो पूरी मैंने आपको इस बोन के बारे में बताया है, जोड़ में बताया है, इस पूरे कंडीशन को Osteoarthritis कहते हैं। अब Osteoarthritis का कारण क्या हो सकता है, क्यों हो जाता है? तो Osteoarthritis फर्स्ट तो ये होता है कि वो कार्टिलेज में प्रॉब्लम आ गई हो, कार्टिलेज में कुछ पैथोलॉजिकल चेंजेस हो गए हों, या चोट से या उम्र बढ़ने से धीरे-धीरे उसमें डीजनरेटिव चेंजेस आए हों या उसमें कमजोरी आई हो, तब भी ये Osteoarthritis यानी घुटनों का दर्द यानी जोड़ों का दर्द या गठिया रोग हो सकता है। दूसरा कार्टिलेज जो साइनोवियल फ्लूइड की बात की, जो मेरे पेशेंट आते बताते सर ग्रीस खत्म हो गया, तो ग्रीस नहीं है, वो फ्लूइड जो है कम हो जाता है, जिससे दो हड्डियों के बीच का जो गैप होता है वो कम हो जाता है, और जब हम चलते हैं तो प्रेशर से, पूरे शरीर के प्रेशर से वहां पे फ्रैक्शन होता है, रगड़ करती है हड्डियां, और वही वो दर्द होता है, पेन होता है। रगड़ से वहां पे क्या होता है, कभी-कभी फ्रैक्शन होने की वजह से इन्फेक्शन, इन्फ्लामेशन हो जाता है। इन्फ्लामेशन का मतलब हुआ, इन्फ्लामेशन के पांच तरह के साइन होते हैं। साइन का मतलब एक तरह से आप समझ लो लक्षण, कि इन्फ्लामेशन अगर कहीं हुआ है तो पांच इन्फ्लामेशन के वो लक्षण आएंगे। पहला होगा pain, घुटने में पेन होता है। दूसरा रेडनेस हो जाती है, अगर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है तो रेडनेस आएगी घुटने में। तीसरा स्वेलिंग, स्वेलिंग का मतलब वहां सूजन आ जाएगी। तीसरा लॉस ऑफ फंक्शन, घुटने का क्या काम है, पैर को फोल्ड करना, यही उसका फंक्शन है। पैर फोल्ड होने में पेन करेगा, यानी फंक्शन जो करना था, जो काम करना था घुटनों का, वो भी धीरे-धीरे कम होता जाएगा और धीरे-धीरे वहां अगर आप घुटने फोल्ड करोगे तो दर्द होगा। पांचवा क्या है, ईचिंग होती है। एग्जैक्टली इसमें ईचिंग के सिम्टम कम होते हैं, लेकिन ये इन्फ्लामेशन के जो साइन है ये हमारे घुटने में देखने को मिल जाते हैं। तो इस तरह से Osteoarthritis में जो मैंने आपको बताया, इन्फ्लामेशन के बाद जो सिम्टम्स आते हैं, लक्षण आते हैं, सेम यही लक्षण आते हैं। मैंने आपको ये भी बता दिया, दोनों जो जॉइंट के बीच का जो स्पेस है, जो जगह है, वो कम होने से, घर्षण की वजह से वहां पे पेन ज़्यादा होता है। यही जोड़ों का दर्द या Osteoarthritis होता है। अब Osteoarthritis ऐसा नहीं है केवल घुटने में ही दर्द को ही Osteoarthritis कहते हैं। घुटने में दर्द हो गया, कमर में दर्द यानी रीढ़ की हड्डी में भी अगर प्रॉब्लम आ रही है, यानी कमर में अगर प्रॉब्लम आ रही है, वो भी Osteoarthritis में ही जाता है। लम एक दूसरा भी वर्ड है कमर के दर्द के लिए, लंबर स्पॉन्डोलाइसिस, वो दूसरी चीज है। Osteoarthritis का मतलब घुटने का दर्द या छोटे ज्वाइंट का दर्द, इसके सबके अलग-अलग कारण हैं। तो पहला कारण जो मैंने आपको बताया कि वहां इन्फ्लामेशन हो जाता है, साइनोवियल फ्लूइड कम हो जाता है, कार्टिलेज जो है वो डिस्ट्रक्टेड हो जाती हैं या डिजेनरेटिव चेंजेस हो जाते हैं, या आप ऐसा समझ लो कि वो कमजोर हो जाती हैं या उसमें चोट रप्चर हो जाती है, टूट फूट जाती हैं, तो इसके वजह से ये Osteoarthritis होता है। मेनली सिम्टम क्या होते हैं, अब आप हम स्टार्ट करते हैं कि सिम्टम क्या आएंगे, लक्षण क्या आएंगे। तो जैसे आप अभी तक सुन रहे हो कि इसमें सिम्टम यही आएगा कि बहुत सीवियर pain होता है। मेरे पास पेशेंट आते हैं, घुटने पे हाथ रखते हैं, सर बहुत ज्यादा pain होता है। तो पहला सिम्टम जो आएगा वो दर्द ही आएगा, मतलब बहुत ज्यादा दर्द होगा। दूसरा सिम्टम, जब Osteoarthritis यानी गठिया यानी जोड़ों का दर्द धीरे-धीरे पुराना होने लगता है तो वहां स्वेलिंग भी आने लगती है, यानी इन्फ्लामेशन का दूसरा साइन स्टार्ट हो जाएगा, दूसरा लक्षण आना स्टार्ट होगा। पहला लक्षण दर्द, दूसरा सूजन। तीसरा जो आता है वो ये बोलेंगे कि घुटने फोल्ड नहीं होते, यानी उनका जो काम है घुटनों का वो धीरे-धीरे कम होता जाएगा। तो जो सिम्टम जो आते हैं, लक्षण जो आते हैं, दर्द होगा, अकड़न होगी, स्टिफनेस, अकड़न आ जाएगी और सूजन आ जाएगी, इस तरह की प्रॉब्लम आ जाती है। बहुत सारे जब ये सिम्टम बढ़ जाते हैं, यानी Osteoarthritis जो गठिया का रोग है, जब ये धीरे-धीरे पुराना हो जाता है, वैसे ये क्रोनिक ही होता है, धीरे-धीरे जब ये पुराना हो जाता है तो वहां का जो घुटने का शेप है यानी आकार है वो भी बदल जाता है। कभी-कभी बहुत सारे मेरे पेशेंट आते हैं, कंप्लेन करते हैं, सर वहां गुठली जैसा बन गया है, मतलब नोड्यूल्स हो गए हैं। तो वो ऐसे बोलेंगे सर वहां गुठली जैसा बन गया है और वो दर्द होता है। तो गुठली का मतलब वो नोड्यूल्स बन गए हैं, वहां पे कलेक्ट हो गए हैं, मांसपेशियाँ अपना आकार उनका चेंज हो गया है, तो उसी को वो गुठली बोल देते हैं, या जो आप समझ लो इस तरह से कि वहाँ पे नोड्यूल्स बन जाते हैं। ऐसे भी सिम्टम्स आते हैं। ये बिल्कुल मैं आपको जो बता रहा हूँ एकदम प्रैक्टिकल, जो पेशेंट आके बताते हैं उस तरह की लैंग्वेज में बता रहा हूँ, जिसे आप भी ठीक से समझ पाओ एग्जैक्टली गठिया क्या होता है, क्योंकि मेडिकल लैंग्वेज में बहुत ज़्यादा जाऊंगा तो कंफ्यूजन हो जाएगी कि एग्जैक्टली है क्या। तो जो पेशेंट आके हमें बताता है, मुझे बताता है कि एग्जैक्टली, तो जब मैं डायग्नोसिस करता हूं कि ये Osteoarthritis ही है, तो क्या सिम्टम हो सकते हैं, क्या पेशेंट बताता है और सिम्टम क्या हो सकते हैं, वो मैं बताने की कोशिश कर रहा हूं। तीसरा ये बताएंगे, सर मेरे घुटनों से कट कट टप टप की आवाज आती है। ये भी एक सिम्टम है Osteoarthritis का, गठिया का ये सिम्टम है कि जब आप पैर को फोल्ड करोगे, मोड़ोगे अपने पैर को, तो घुटने से आपके टक टक की आवाज आती है, ऐसा भी बताते हैं। ये कब ज़्यादा बढ़ता है? जब सीजन चेंज होता है, यानी टेम्परेचर बहुत ज़्यादा चेंज होता है। जैसे आप गर्मी से ठंड के मौसम में जा रहे हो, विंटर शीतलहर में जा रहे हो, तो अब जब टेम्परेचर गर्मी से ठंडी में जा रहे हो तब भी ये सिम्टम, ये लक्षण बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगा। और जैसे बारिश है, डैम वेदर, जो बारिश का वेदर है, मौसम है, उसमें भी गठिया वाले पेशेंट को ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। तो ये सब सिम्टम है और टेम्परेचर के अकॉर्डिंग ये सिम्टम घटते बढ़ते रहते हैं। गर्मी में ये थोड़ा सा कम हो जाता है क्योंकि वहाँ की जो मांसपेशियां हैं वो आराम से कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स हो सकती हैं, जबकि विंटर में या रेनी सीजन में यानी ठंड में और बरसात के दिनों में जो मसल्स होती हैं वो स्टिफ हो जाती है, अकड़ जाती है, इसलिए इस तरह के सिम्टम्स ज़्यादा देखने को मिलते हैं। अब मैं कुछ कार, ये कुछ कारण बताऊंगा कि ये ऐसा एग्जैक्टली होता क्या है। तो मेन अगर मेडिकल साइंस की लैंग्वेज में बोलेंगे तो जो मैंने पहले कारण बताया कि साइनोवियल फ्लूइड कम हो जाता है और कार्टिलेज डिस्ट्रक्ट हो जाती है, तो इस तरह के सिम्टम, इस तरह के पैथोलॉजिकल चेंजेस बनते हैं, इसकी वजह से गठिया होता है। लेकिन सामान्य भाषा में हम कैसे समझें कि गठिया कब होगा, किस कंडीशन में होगा, क्या कारण हो सकता है? तो कारण यह हो सकता है जब एज बढ़ती है, किसी की जब आ, मेल या फीमेल किसी की भी जब एज बढ़ती है, उम्र जब बढ़ती है, तो कार्टिलेज जो बोन की यानी हड्डियों की जो कार्टिलेज है वो कमजोर होने लगती है। और जो साइनोवियल फ्लूइड है, एग्जैक्टली ग्रीस जो बोलते हैं पेशेंट, वो साइनोवियल फ्लूइड जो ग्लैंड जो जो ग्रंथि सिक्रीट करती है, जो बनाती है, वो भी धीरे धीरे कमजोर पड़ती है, यानी साइनोवियल फ्लूइड भी कम बनने लगता है, यानी हड्डियों के बीच का गैप धीरे धीरे कम होने लगता है। तो उम्र एक कारण है कि उम्र जब बढ़ती है तो साइनोवियल फ्लूइड भी कम होगा और जो कार्टिलेज आसपास की है वो भी कमजोर होंगी, मांसपेशियां भी कमजोर होंगी, स्टिफनेस भी ज्यादा बढ़ेगा। तो उम्र एक बहुत बड़ा कारण है जो Osteoarthritis को इंप्रूव करता है, बढ़ाता है।
दूसरा, अगर बहुत सारे ऐसे भी पेशेंट हैं जो 20 साल के हैं, 25 साल से हैं और बताते हैं घुटनों में दर्द है, धीरे धीरे दूसरे घुटनों में दर्द है, उसका कारण क्या हो सकता है? उसका कारण हो सकता है कि घुटने में कहीं चोट लग गई हो, इंजुरी हो गई हो, ब्लंट इंजुरी या एक्सीडेंट हो गया है या गिर पड़े हैं, तो वहां की जो कार्टिलेज है वो रीजन वही है कि कार्टिलेज डिस्ट्रक्ट हो रही है, वो चाहे उम्र बढ़ने की वजह से हो रही है या चोट लगने की वजह से हो रही है। कम एज में अगर चोट लग जाती है तो वो धीरे धीरे कार्टिलेज जो होती है टूट फूट जाती है, यानी डिस्ट्रक्ट हो जाती है, डिजेनरेटिव चेंजेस हो जाते हैं, जिसके वजह से घुटनों में दर्द होने लगता है। तो ओल्ड एज एक बहुत बड़ा कारण है और जब छोटी एज में होता है तो एक्सीडेंट या वहां चोट लगना एक बहुत बड़ा कारण हो सकता है। दूसरा एक और कारण है कि फैमिली हिस्ट्री में हो, अगर आपके माता पिता को इस तरह की प्रॉब्लम है तो बच्चों में भी Osteoarthritis यानी गठिया के होने के चांसेस थोड़े से बढ़ जाते हैं। दूसरा, तीसरा एक कारण है मोटापा, ओबिसिटी। मोटापा, जब वेट बहुत ज़्यादा होगा तो जो वेट जब ज़्यादा होगा, मोटापा ज़्यादा होगा तो उसका वजन जो है, उसका भार जो है घुटने पे ज़्यादा पड़ेगा और हमारी बोन एक दूसरे के पास ज़्यादा आएंगी और फ्रैक्शन होगा और पेन ज़्यादा होगा। यानी ऐसे भी बोला जाता है जिनको गठिया होता है उनको ये बोला जाता है कि अपना भार, वजन या वेट कम करें, जिसके वजह से उनको थोड़ा सा रिलीफ मिले। यानी अगर ओबीज पर्सन है, यानी मोटा पेशेंट है जिसमें वेट बहुत ज़्यादा है, तो वो Osteoarthritis को बढ़ा देता है। एक फोर्थ कारण ये भी है जो डायबिटीज़ है, जो डायबिटीज़ के पेशेंट हैं जिनको शुगर हो गया है, शुगर वाले पेशेंट में भी यही प्रॉब्लम होती है। उनको क्या होता है कि वीकनेस आती है, शुगर में मेटाबॉलिक रेट अच्छा नहीं रह जाता और जो कार्टिलेज है या साइनोवियल फ्लूइड है वो धीरे धीरे कम होने लगते हैं, डिस्ट्रक्शन वहां ज़्यादा बढ़ता है, इन्फ्लामेशन ज़्यादा होता है और पेन बहुत ज़्यादा होता है। यानी डायबिटीज़ है तो डायबिटीज़ में भी इस तरह की प्रॉब्लम ज़्यादा हो जाती है। कुछ चीज़ें और हैं, एक एक मैं मेडिकल टर्म बोलने जा रहा हूं, ये इसे बोलते हैं गाउट। गाउट क्या होता है? एक छोटे ज्वाइंट का गठिया बोला जाता है। गाउट में यूरिक एसिड बढ़ता है। जैसे मैंने Osteoarthritis बताया, इसमें तो मैंने आपको जो चीजें बताई वो होती ही हैं, लेकिन अगर किसी का यूरिक एसिड ब्लड में बढ़ गया हो, यानी गाउट उसे बोलते हैं, यूरिक एसिड अगर खून में बढ़ गया तो उस बीमारी को गाउट बोलते हैं। गाउट का मतलब छोटे ज्वाइंट का गठिया, यानी अगर यूरिक एसिड ब्लड में बढ़ा है तो छोटे ज्वाइंट का गठिया हो जाता है। यानी यूरिक एसिड को भी कंट्रोल रखना है। यूरिक एसिड का मतलब प्रोटीन का ठीक से मेटाबॉलिक रेट, यानी प्रोटीन का डाइजेशन, पाचन ना हो जाने से यूरिक एसिड ब्लड में बढ़ जाता है, खून में बढ़ जाता है, उस कंडीशन को गाउट बोलते हैं और छोटे ज्वाइंट का गठिया, छोटे जोड़ों का गठिया बोला जाता है। Osteoarthritis हमेशा बड़े ज्वाइंट का गठिया है, जैसे हमारे दोनों घुटने हो गए, कमर रीजन हो गई, या आप कह लो कि शोल्डर का हो गया, तो इस तरह के अगर ज्वाइंट है तो इसमें Osteoarthritis है, और छोटे ज्वाइंट का अगर गठिया है तो उसे गाउट बोला जाता है, यानी यूरिक एसिड भी आपको कंट्रोल करना है। एक रीजन मैंने आपको बताया, मोटापा भी एक रीजन है। अब हम स्टार्ट करते हैं कि इसे कैसे आइडेंटिफाई किया जाए, कैसे पता लगाया जाए कि अगर पेन है तो वो सामान्य पेन है कि Osteoarthritis है यानी गठिया है। तो उसके लिए कुछ टेस्ट भी होते हैं। तो मेन टेस्ट ब्लड टेस्ट होता है। ब्लड में ईएसआर देखा जाता है, ईएसआर इरिथ्रोसाइट सेगमेंटेशन रेट की हमारा बढ़ा हुआ है कि नहीं। अगर वो बढ़ा हुआ है तो इसका मतलब, जैसे इसका ईएसआर का जो नॉर्मल वैल्यू होती है हर लैब में अलग-अलग, बट एक सामान्यतः जीरो से लेकर दस के बीच में होता है। अगर दस के अंदर ईएसआर की वैल्यू आती है यानी इन्फेक्शन नहीं है, गठिया के चांसेस कम है। अगर यही दस के ऊपर आता है यानी इन्फ्लामेशन है, यानी गठिया के चांसेस हैं। ईएसआर का बढ़ना केवल यही नहीं बताता कि गठिया है, यह भी हो सकता है कि गठिया ना हो और ईएसआर बढ़ा है यानी आपके शरीर में इंफेक्शन है। तो इसके लिए दूसरा टेस्ट क्या कराया जाए, दूसरा टेस्ट एक्सरे होता है। एक्सरे में एकदम क्लियर हो जाता है। एक्सरे की आप फिल्म देखोगे तो आप भी जो, जो बहुत ज़्यादा मेडिकल साइंस के बारे में नॉलेज नहीं है, फिर भी आप आप उसे एक्सरे की फिल्म को देख के एक आइडिया लगा सकते हो कि दोनों के बीच का जो, अगर आपको नॉर्मल एक्सरे दिखाया जाए और जिसमें गठिया हुआ है, आर्थराइटिस हुआ है, उसका एक्सरे की फिल्म दिखाई जाए तो आप भी अनुमान लगा सकते हो कि जो दोनों के बीच के हड्डियों के बीच के जो गैप है वो कम हो गए हैं, वो साफ दिखता है। तो एक्सरे एक बहुत बड़ा इन्वेस्टिगेशन है जिससे हम पता लगा सकते हैं कि घुटनों की क्या स्थिति है, इसको आर्थराइटिस है या नहीं है। अब इन्वेस्टिगेशन में जैसे मैंने बताया, x ray is a more significant diagnosis, यानी आपके लिए एक्सरे ही एक ऐसा माध्यम है जो हमारे लिए सस्ता और अच्छा पड़ता है कि उससे क्विक, उससे तुरंत हम पता लगा सकते हैं कि Osteoarthritis है कि नहीं। अब Osteoarthritis का पता लग गया, अब हमें क्या करना है कि जिससे Osteoarthritis अगर है तो मेडिसिन तो लेनी ही है, मेडिसिन लेने के बाद उसके साथ-साथ हम और क्या करें कि ये Osteoarthritis गठिया हमारा धीरे-धीरे इंप्रूव हो जाए, पूरी तरह से ठीक हो जाए। तो पहले हम, मैं मेडिसिन के लिए बताऊंगा कि कौन सी होम्योपैथिक मेडिसिन लें, हमें एलोपैथिक में नहीं जाना। एलोपैथिक में क्या करते हैं, पेन किलर देते हैं, दर्द निवारक दवाइयां देते हैं जो शरीर के अंग पे, जैसे किडनी पे, लीवर पे, स्प्लीन पे गलत असर आता है। दर्द में तो आराम हो जाएगा कुछ देर तक, उसके बाद फिर से वो दर्द स्टार्ट हो जाएगा। तो इसलिए एलोपैथिक दवाइयां, उसमें कैल्शियम भी दिया जाता है। अगर कैल्शियम का आपका मेटाबॉलिक रेट अच्छा नहीं है और कैल्शियम देते जा रहे हैं तो लीवर, किडनी, यहाँ सब किडनी पे वो एब्जॉर्ब किडनी पे वो इकट्ठा होने लगेगा और रिनल स्टोन यानी पथरी बनाने लगेगा। इसलिए मैं तो सजेस्ट नहीं करता हूं कि आप कोई ऐसे कैल्शियम टैबलेट लेने लगे और लॉन्ग टाइम तक अपने कैल्शियम टैबलेट लें। तो करना क्या है, करना होम्योपैथिक मेडिसिन लेनी है और कुछ मैं एक्सरसाइज बताऊंगा जो होम्यो, होम्योपैथिक मेडिसिन के साथ आप एक्सरसाइज भी करिए। तो मेडिसिन कौन सी लें, होम्योपैथिक कौन सी मेडिसिन ले? तो पहली जो फर्स्ट मेडिसिन मैं आपको बताने जा रहा हूं वो है, सबसे बेस्ट मेडिसिन है आर्निका 200। मेरा पहला वीडियो भी आया था कि कहीं चोट लगना जाने पे आर्निका बहुत अच्छी दवाई है। तो आर्निका 200 यहाँ कार्टिलेज का डिस्ट्रक्शन हो रहा है, तो कार्टिलेज के डिस्ट्रक्शन के लिए अगर वहां बहुत ज्यादा डिस्ट्रक्शन हुआ है यानी तोड़ फोड़ हुई है, टूट फूट हुई है, तो उसके लिए आर्निका 200 बेस्ट मेडिसिन है। आर्निका 200 अगर लेना स्टार्ट करेंगे, कैसे लेना है, दो डोज लेना है सुबह खाली पेट यानी ब्रेकफास्ट के पहले खाली पेट आपको दो से तीन बूंद डायरेक्ट टंग पे लेना है और डिनर के बाद यानी रात के खाने के बाद सोते समय दो बूंद टंग पे, दो से तीन बूंद टंग पे, जीभ पे दवा लेनी है आर्निका 200। पहली मेडिसिन आर्निका 200 ये फ्रीक्वेंटली ली जा सकती है और मोस्ट ऑफ केस में ली जा सकती है। अगर एज कम है, चोट लगी है तो एकदम बिल्कुल आप टेंशन फ्री होके ये मेडिसिन आर्निका 200 ले सकते हो। दूसरी मेडिसिन मैं बता रहा हूं रूटा 200। एग्जैक्टली क्या होता है कि जो पेशेंट होते हैं Osteoarthritis के, उनको ठंड में या विंटर सीजन या आप कह लो रेनी वेदर यानी बरसात के दिनों में ये परेशानी बढ़ती है। तो रूटा जो मेडिसिन मैं बता रहा हूं, इन दिनों में जब घुटनों का दर्द होता है तो बेस्ट मेडिसिन है। तो रूटा 200 लेंगे, ये भी दो बार लेंगे, एक खाली पेट लेंगे, रूटा 200 दो बूंद, दो से तीन बूंद डायरेक्ट टंग पे, और डिनर के बाद फिर दो से तीन बूंद डायरेक्ट अपने जीभ पे लेंगे। तो दो मेडिसिन आर्निका 200 और रूटा 200 मैंने बता दिया। तीसरी मेडिसिन हम लेंगे, अगर सूजन आ गई है, घुटने में सूजन आ गई है, तो उसके लिए कैलकेरिया फ्लोर सिक्स एक्स में मेडिसिन लेंगे। एग्जैक्टली आप बुक में जाओगे तो वहां कहीं ऐसा मेंशन नहीं है कि Osteoarthritis की स्वेलिंग में कैलकेरिया फ्लोर सिक्स एक्स काम करती है, बट मैंने देखा है, मैंने अपने बहुत सारी, मेरी 10-12 साल की प्रैक्टिस हुई है और मैंने बहुत सारे आर्थराइटिस के केस मैंने देखे हैं और मैंने देखा है कि calcarea four six X best medicine है Osteoarthritis की। यानी चार टैबलेट सुबह, दोपहर, शाम, ब्रेकफास्ट के बाद, लंच के बाद, डिनर के बाद, सुबह नाश्ते के बाद, दोपहर में खाने के बाद, रात में खाने के बाद आपको लेना होता है। तो कैलकेरिया फ्लोर सिक्स एक्स में चार चार टैबलेट तीन बार आपको लेना है, ये मेडिसिन आपको लेना है। अब कुछ मेडिसिन मैं और बता रहा हूं जिनका मोटापा आपको ध्यान देना है। मैं जो मेडिसिन बता रहा हूं टर्म और कंडीशन के हिसाब से बता रहा हूं। अगर कोई पेशेंट बहुत ज्यादा मोटा है और मोटापा की वजह से उसके ज्वाइंट पे ज़्यादा भार आ रहा है, तो हम एक मेडिसिन देते हैं कैलकेरिया कार्प 200। मैं उसकी पिक भी यहां लगा दूंगा। कैलकेरिया कार्प 200 सिंगल डोज लेना है, तीन दिन में एक बार। मेरी बात मैं इसलिए फिर से रिपीट कर रहा हूं कि जो बहुत ओबीज पर्सन है, जो बहुत ज्यादा मोटे हैं, उनके लिए कैलकेरिया कार्प मेडिसिन लेनी है। जो मेडिसिन मैंने बताई है वो तो लेना ही है, लेकिन कैलकेरिया कार्प तीन दिन में एक बार खाली पेट कैलकेरिया कार्प 200 के दो से तीन ड्रॉप लेने हैं। ये सारी मेडिसिन है। अब अगर आपने इन्वेस्टिगेशन कराया, खून की जांच कराई, उसमें कैल्शियम आपका कम आ रहा है, तो कैलकेरिया फॉस सिक्स एक्स में चार चार टैबलेट तीन बार सुबह दोपहर शाम लेना है। ये मेडिसिन आपको लेना है, थ्री मंथ तक कंटिन्यू लेना है। बट लेकिन अगर बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन आ गए, सपोज एक बार आप फिर से समझने की कोशिश करिए कि बोन है यानी हड्डी है, हड्डी के ऊपर कार्टिलेज है, कार्टिलेज दो हड्डियों के बीच में, कार्टिलेज के बीच में साइनोवियल फ्लूइड है। अब एज या तो बहुत ज़्यादा हो गई है या कुछ ऐसे चेंजेस हुए हैं चोट के वजह से, या वहाँ की कार्टिलेज बहुत ज़्यादा डिस्ट्रक्ट हो गई है और दोनों के बीच का गैप कम हो गया है और कार्टिलेज वहाँ एकदम नहीं है, यानी कार्टिलेज पूरी तरह डिस्ट्रक्ट हो गई है। फिर उसके लिए इरिवर्सिबल पैथोलॉजिकल चेंजेस वहां हो गए हैं। इसका मतलब ये हुआ कि जो ज्वाइंट नॉर्मल कंडीशन से इतना ज्यादा खराब हो गया है कि फिर से वो नॉर्मल कंडीशन में नहीं आ सकता, फिर ये दवाइयां काम नहीं करेंगी क्योंकि वहां डिस्ट्रक्शन बहुत ज्यादा हो गया है। फिर आपको कोई वेल एजुकेटेड होम्योपैथिक डॉक्टर के चैम्बर में जाना है, उनसे एक्सरे अपना डिस्कस करना है, एमआरआई करा सकते हो तो एमआरआई करके दिखाना है। फिर वो डॉक्टर साहब आपको बताएंगे कि कैसे आपको इस बीमारी से निकला जाए। तो ये जो मैंने मेडिसिन बताई हैं, अगर first grade, second grade, third grade तक भी डिस्ट्रक्शन है तो उसमें बहुत अच्छा काम करेगा। लेकिन अगर बहुत ज़्यादा हो गया है तो आपको वेल क्वालिफाइड डॉक्टर्स के पास जाना है। आप मेरे क्लिनिक पे आ सकते हो तो मैं अपना एड्रेस दे दूंगा, आप मेरे क्लिनिक पे आ जाओगे, मैं पूरा आपका केस देखूंगा, उसके अकॉर्डिंग मैं आपको सजेस्ट करूंगा मेडिसिन। कुछ कॉन्स्टिट्यूशनल मेडिसिन होती हैं जिनको देने के उस देने से उस कंडीशन से बाहर निकला जा सकता है। लेकिन अगर कंडीशन बहुत ज़्यादा खराब हो गई है तो आपको डॉक्टर के चैम्बर में जाके सब डिस्कस करना है और अपना जो कॉन्स्टिट्यूशनल मेडिसिन है उसे कंटिन्यू स्टार्ट करना है। एक मैं ऑयल भी बता रहा हूँ, र्यूम कोल ऑयल, ये लॉर्ड्स कंपनी के आता है। इसे आप मसाज करोगे तो वहाँ की मसल्स जो होती हैं रिलैक्स रहेंगी और आपको अच्छा फील कराएंगी, यानी आपको पेन में आराम होगा।
सो फ्रेंड्स, मेरे इस पूरे वीडियो को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और मेरा वीडियो देखते रहिए, मुझे सपोर्ट करते रहिए। वीडियो आपको अच्छा लगता है तो कुछ और वीडियो मैं लेके आऊँगा, उसे देखिए। So this is my analysis on osteoarthritis. बहुत बहुत धन्यवाद।